सो हे नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आज मैं आपसे बात करूंगा Acer Swift 5 laptop के बारे में जो यहाँ पर हमारे पास में है। पहली बात तो यही है कि ये laptop बहुत ही ज्यादा हल्का देखने मिलता है। सो, यहाँ पर जो laptop का वेट है हमें देखने मिलता है 1.19 केजी और रही बात यहाँ पर इस laptop के अंदर जो थिकनेस है वो 14.95 हमें देखने मिलती है। तो भाई एकदम सिंपल कहना चाहूंगा कि बहुत ही पतला और एकदम मस्त हमें फिट एंड फाइन laptop देखने मिल जाता है यहाँ पर आपको एसर की तरफ से। और जब आप इसे ओपन करोगे एकदम से तो भाई मतलब एक सेकंड के अंदर ही चालू हो जाता है। और उसका सबसे बड़ा रीजन है यहाँ पर ये है intel evo, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो सारे फीचर्स है ना वो निकल कर आते हैं। दूसरा एक और फीचर आपको बताऊं तो यहाँ पर ये जो laptop है आपको touch screen देखने मिल जाता है, फुल ऑन touch screen है। और यहाँ पर अगर हम इसे ओपन करेंगे तो भाई मस्त में टचिंग वचिंग करके आप जो भी अपना काम है वो सब कर सकते हो। सो यहाँ पर इस laptop के अंदर Intel i7 eleven generation का प्रोसेसर देखने मिलता है, टाइगर लेक प्रोसेसर आता है। Display को लेकर बात करेंगे तो 14 इंच की आपको touch screen Display देखने मिल जाती है। इसके जो कलर्स है ना वो भी बहुत अच्छे से निकल कर आते हैं। यूट्यूब का कंटेंट वॉच कर रहा था मैं और इसी के बाद में कुछ ऐसे वीडियो एडिटिंग का काम कर रहा था, कलर ग्रेडिंग का जो काम था वो सब करके देख रहा था इस laptop के अंदर, तो वो भी यहाँ पर जो है ना एकदम अच्छी तरीके से होते हैं। सिर्फ इस laptop के अंदर जो व्हाइट कलर्स है ना वो थोड़े से ना वार्मर साइड में जाते हैं, मुझे ऐसा फील हुआ कि वो वार्म साइड देखने मिलते हैं। सो यहाँ पर आपको anti microbial Corning Gorilla glass देखने मिलता है। तो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या कि आप जो फोन laptop को स्टाइलस वगैरह के थ्रू यूज कर रहे हो तो उसके अंदर जो स्क्रैचेस है ना वो इस laptop की जो स्क्रीन पर वो नहीं आएंगे। इसके लिए जो प्रोटेक्शन लगाई गई है ना इस Display के ऊपर वो काफी ज्यादा अच्छी निकल कर आती है। तो आप स्टाइलस यूज कर सकते हो, इवन फिंगर से भी जो भी आपको करना है तो स्क्रैचेस वैचेस नहीं आने वाले इस पर। जो दूसरे लैपटॉप्स आपको देखने मिलते हैं उसके अंदर आपको 240, 250, 260 इस तरीके से पीक ब्राइटनेस मिलती है और इसके अंदर 340 नीट ब्राइटनेस आती है। एस आर जी बी वैल्यू आपको 100% देखने मिलता है। और यहाँ पर जो इसके laptop के अंदर जो बेजल्स है ना वो आपको बहुत ही ज्यादा कम देखने मिलेंगे, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसकी वजह से आपको 90% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने मिलता है। सो यहाँ पर एसर का जो swift 5 laptop है ये आपको इंटेल के evo Platform पर देखने मिल जाता है, जिसके क्या-क्या फीचर्स है जिसमें से आपको एक फीचर तो आपको बता चुका, लाइक एकदम ही कह सकते हो भाई मतलब एक सेकंड के अंदर आपकी laptop की आंखें खुल जाती है, मतलब पूरी स्क्रीन जाग जाती है। तो अभी यहाँ पर इस laptop के अंदर हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने मिल जाता है फॉर हाई सिक्योरिटी के लिए, और मैंने इसे चेक किया था तो बहुत ही ज्यादा फास्टर हमें देखने मिलता है। और जो जीपीयू आपको देखने मिलता है वो आता है इंटेल का आईरिस XE जीपीयू देखने मिल जाता है। गाइस यहाँ पर आपको एक और बात बता दूं, ये जो laptop है एसर ने हमें सेंड किया है, तो thank you so much Acer क्योंकि यहाँ पर इतनी अच्छी मशीन को यूज करने का जो एक्सपीरियंस निकालने का मौका मिला। मतलब एक बिजनेस वाला जो पर्सन है जिस या फिर जिसे एक लाइट वेट मशीन चाहिए उसके हिसाब से ये laptop काफी अच्छा निकल कर आता है। वीडियो एडिटिंग जो पार्ट होता है, जो ऐसे ब्लॉगर वगैरह होते हैं या फिर जो फोटोग्राफर्स होते हैं वो अपने आप मशीन को एकदम ज्यादा हैवी वाली मशीन जो कैरी नहीं कर सकते, तो यहाँ पर इस laptop को वो कैरी कर सकते हैं। हल्की फुल्की आप गेमिंग कर पाओगे, बट मैं आपको इसमें सजेस्ट नहीं करूंगा। रही बात एडिटिंग की, तो 4K की एडिटिंग भी आप इसमें ठीक ठाक तरीके से कर पाओगे, कलर ग्रेड लगाने के बाद में, एक दो लेयर लगाने के बाद में। तो जैसे ही इस laptop के अंदर intel evo का जो सपोर्ट देखने मिलता है, तो बेसिकली उसकी वजह से ये भी होता है कि यहाँ पर जो इसके फैंस है ना, जो इसका laptop पूरा है ना, लिटरली एकदम साइलेंट देखने मिलता है। ऐसा लग रहा है कि कोई मैं मोबाइल यूज कर रहा हूँ, मतलब मोबाइल ज्यादा आवाज नहीं करते ना। और दूसरा फायदा यह है कि इसका जो बैटरी बैकअप है ना, वो भी आपको काफी अच्छा मिलता है। सो यहाँ पर इस laptop के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है 56 वाट हार्स की, तो वो बहुत ही ज्यादा इंसेन निकल कर आती है। क्योंकि देखो मैंने यहाँ पर जिसे इतना नोटिस किया था ना, सो लाइक यहाँ पर आप अपना क्रोम हो गया, यूट्यूब वगैरह हो गया और अपना वर्क स्टेशन टाइप का जो काम हो गया, तो अगर आप इसे कैलकुलेशन करके लेके जाओगे ना, तो 17 घंटे तक का आपको बैटरी बैकअप निकाल के देता है। और साथ ही साथ इसके अंदर एक फायदा यह है कि ये जो laptop है फास्ट चार्जर के साथ में आता है, तो उस चार्जर को जब आप यूज करोगे तो 30 मिनट की चार्जिंग पर आपको 4 आवर्स का बैकअप निकाल के देगा। ब्लूटूथ 5.1 देखने मिलता है और वाईफाई 6 का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट देखने मिल जाता है, उसी के बाद में यहाँ पर आपको HDMI port देखने मिलता है, USB 3.0 है और यहाँ पर हमें टाइप सी का पोर्ट देखने मिलता है थंडरबोल्ट 4 के साथ में। सो यहाँ पर हमें 3.5 mm जैक लगाने के लिए हेडफोन पोर्ट देखने मिल जाता है और यहाँ पर हमें एक और USB 3.0 देखने मिल जाता है। और यहाँ पर इस laptop के नीचे आपको एक स्पीकर यहाँ पर है और दूसरा स्पीकर यहाँ पर देखने मिलता है। तो अगर इस laptop के स्पीकर को आउटपुट को लेकर बात करूँ ना, तो मैं आपको सिंपल ये कहना चाहूंगा, उतना ज्यादा आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इस laptop के अंदर। जो साउंड है मुझे इस laptop के अंदर एक तरीके से एवरेज लगा है। सिक्सटीन जीबी की रैम देखने मिल जाती है, वन टीबी की NVMe SSD देखने मिल जाती है और बाकी और भी जो स्पेसिफिकेशन आप यहाँ पर ऑन स्क्रीन देख सकते हो। और बाकी यहाँ पर इस laptop की अगर बिल्ड को लेकर बात करेंगे ना, तो इस laptop की बिल्ड काफी ज्यादा सॉलिड और अच्छी है और इवन जो इसके हिंचेस भी है ना, वो भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने मिलते हैं। यहाँ पर इस laptop के अंदर जो चेसी है मैग्नीशियम अलॉय की देखने मिलती है और साथ ही साथ कहीं कहीं प्लास्टिक भी यूज किया गया है। और उसी के बाद में इस laptop की जो कीबोर्ड है ना, वो भी काफी अच्छा काम करते हैं। की ट्रैवल को लेकर बात करूं तो वो भी एक अच्छा रिस्पॉन्स निकाल के देता है। और यहाँ पर जो फ्लैक्स की बात रही तो यहाँ से और यहाँ से तो कहीं फ्लैक्स नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर जो कीबोर्ड है वो भी अपना अच्छा आउटपुट निकाल के देता है। और कीबोर्ड के यहाँ पर बैक साइड हमें बैकलाइट देखने मिल जाती है, कोई आरजीबी वगैरह नहीं है, तो आपको लो लाइट में भी अच्छे से आप अपना काम कर सकते हो। और यहाँ पर जो इसका ट्रैक पैड है वो भी काफी अच्छा और स्मूथ तरीके से काम करता है और विंडोज के जितने भी जेस्चर है वो सारे यहाँ पर सपोर्ट आपको करवा के देगा। तो मुझे यहाँ पर कीबोर्ड भी पसंद आया और उससे ज्यादा पसंद आया इसका ट्रैक पैड।
सो अभी गाइस यहाँ पर आप जो वेबकैम की क्वालिटी देख रहे हैं 720 HD 30 FPS पर आपको ये वीडियो रिकॉर्डिंग देखने मिल रही है। और यहाँ पर मैंने जो सामने की लाइट है वो भी बंद कर दी है। तो कुछ इस तरीके से आप अपनी मीटिंग्स वगैरह हो गई, इवन जो साउंड भी आपको अभी सुनने मिल रहा है ना, वो इसी laptop के जो वेबकैम है उसके ही माइक से रिकॉर्ड हो रहा है पूरा। तो आप पूरा यहाँ पर एक आइडिया लगा सकते हो।
सो, यहाँ पर जो मेरे फाइनल थॉट्स है Acer Swift 5 को लेकर, तो भाई सबसे पहली बात तो ये laptop काफी ज्यादा लाइट वेट है। ओवरऑल जो इस laptop की बिल्ड है वो भी मुझे पसंद आई। दूसरा यहाँ पर ये लाइट वेट है और जो प्रोसेसर है वो भी काफी अच्छा और पावरफुल देखने मिल जाता है। तो बेसिकली यहाँ पर इस laptop को मैं एक थोड़ी सी प्रीमियम सेगमेंट के अंदर लेके जाऊंगा और वहां पर ये laptop काफी अच्छा देखने मिल जाता है आपको। डेली लाइफ के हिसाब से भी ये laptop काफी अच्छा निकल कर आता है। बेसिकली छोटी कॉम्पैक्ट और अच्छी मशीन देखने मिल जाती है आपको Acer Swift 5। बाकी गाइस यहाँ पर मेरी तरफ से इस वीडियो के अंदर यही था।
और अगर आपको और भी कुछ बात जाननी है तो मुझे कमेंट के अंदर बताओ, मैं वहां पर आपको और भी बातें रिप्लाई करूंगा। सो बाकी गाइस मैं मिलूंगा आपको और भी इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ में। सो दोस्तों आज की इस Techy Pathshala में मेरी तरफ से बस इतना ही।